जैबीम सभी को नमग बुथा हैं आज की इस वीडियो में हम यह जानने का प्रयास करते हैं यह जानने का प्रयतना करते हैं कि जब अब बुद्ध पुजा करते हैं तो उस समय हम बुद्ध को फूल क्यों अरपन करते हैं वह किस चीज का प्रतिक हैं तो हमें यह जानने के पहले यह जानने के आवशकता है कि बुद्ध पुजा यह अतिशय सरल व साधी है जिसमें हम पुष्प, मुम बत्ती, अगरबत्ती इन वस्तु का इस्तमाल करते हैं हम किसी भी तरह से नारियल फोड़ना और घंटी बजाना इसका इस्तमाल नहीं करते हैं तो हम जब फूल अरपन करते हैं जब हम पुष्प अरपन करते हैं बुद्ध को तो हम वह क्यों करते हैं और वह किस चीज का प्रतिक है तो वह फूल अनित्त का प्रतिक है अर्थात जैसे फूल हमें सुगंदित लग रहे हैं तेजस भी लग रहे हैं अतिशे सुन्दर लग रहे हैं वैसे ही कल वो मुर्झा जाएगे उनका अस्तित्व नहीं रहने वाला है उनमें से सुगंदि का जो प्रवाण है बहुत कम हो जाएगा उसी तरह से हम जब फूल अर्पन करते हैं तो हमें यह बात का ध्यान रखने की अतिशे आवशक्ता है कि वैसे ही उन फूलों की तरह आज मैं जो सुन्दर तरून अतिशे सुन्दर मेरी वानी है अतिशे सुन्दर में दिख रहा हूँ मगर कल मेरा अस्तित्व नहीं रहने वाला है कर मैं या तो दफना दिये जाओंगा या फिर जला दिये जाओंगा तो इसी चीज का भाव रखते हुए हम वह फूल बुद्ध को अर्पन करते हैं थैंक्यू जै बीम लाओंगा